नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम दिन का दूसरा portfolio review करने वाले हैं, जो कि होगा तेरह लाख का Portfolio. लेकिन यहाँ पर इतने बड़े Portfolio में भी कोई भी IT sector के stocks हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। ऐसा क्यों है ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन दूसरे कौन से कौन से stocks हैं, कितना इन्वेस्टमेंट किया गया है, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो आप देख सकते हैं टोटल इन्वेस्टमेंट किया गया है तेरह लाख के आसपास का और करंट वैल्यू भी उसी के आसपास चल रही है। चेंज देखने को मिला है जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट का negative change. Bajaj Finserv 47 quantity 7289 के प्राइस पर थ्री लाख फोर्टी टू थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया गया है। 14% का लॉस हो रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा स्टॉक है। बजाज फाइनेंस 105 क्वांटिटी 3500 के प्राइस पर थ्री लाख सिक्सटी एट थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया है, सेवन परसेंट का लॉस हो रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है। H D F C A M C twelve quantity two thousand nine hundred and fifty six के प्राइस पर थर्टी फाइव थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, सिक्सटीन परसेंट का लॉस, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा स्टॉक है। मन्नापुरम फाइनेंस 76 क्वांटिटी 168 के प्राइस पर बारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट, सिक्स परसेंट का प्रॉफिट, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा है। मुथूट फाइनेंस 19 क्वांटिटी 885 के प्राइस पर सोलह हज़ार का इन्वेस्टमेंट, 47% का लॉस हो रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए ये भी काफ़ी अच्छा है। एस बी आई कार्ड्स बीस क्वांटिटी 577 के प्राइस पर ग्यारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट, 28% का प्रॉफिट हो रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए ये भी काफ़ी अच्छा स्टॉक है। नेक्स्ट है फेडरल बैंक 21 शेयर्स लिए हैं 44 के प्राइस पर आपने इन्वेस्टमेंट किया है, हज़ार रुपये से भी कम, 30% का प्रॉफिट हो रहा है, अच्छा शेयर है, लेकिन आपने इन्वेस्टमेंट बहुत ही कम किया है। नेक्स्ट है इंडसइंड बैंक 23 शेयर्स लिए हैं 410 के प्राइस पर 9400 का इन्वेस्टमेंट, 27% का प्रॉफिट हो रहा है। ओवरऑल बैंक अच्छी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन जिसकी वजह से शेयर में गिरावट देखने को मिली वो था आइडिया में बहुत ज़्यादा इसमें लोन देकर रखा है और आइडिया की हालत आप जानते ही हैं। तो एजीआर में कैसा न्यूज़ आएगा, सुप्रीम कोर्ट कैसा डिसीजन लेगा, उसके ऊपर इंडसइंड बैंक की पूरी पूरी मूवमेंट बनी रहेगी। तो यहाँ पर अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड नहीं कर सकते, पेशेंस नहीं रख सकते, तो जितना भी प्रॉफिट मिल रहा है वहाँ से मैं निकलने को बोल दूंगा। नेक्स्ट है एशियन पेंट्स, छः शेयर्स लिए हैं 1754 पर दस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, दो परसेंट का लॉस, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा है। टाइटन 28 क्वांटिटी 1067 के प्राइस पर थर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, वन परसेंट का लॉस, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा स्टॉक है। वीआईपी इंडस्ट्रीज आपने इन्वेस्टमेंट किया है, 2000 का ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, 25% का प्रॉफिट हो रहा है, तो यहाँ पर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं किया गया है, अगर आपको निकलना है तो भी निकल सकते हैं। नेक्स्ट है सुप्रीम इंडस्ट्री, इन्वेस्टमेंट किया है आपने four thousand eight hundred four four thousand eight hundred fifty five rupees का, सिक्सटीन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। लॉन्ग टर्म के लिए दोनों ही अच्छे stocks हैं, वीआईपी इंडस्ट्री और सुप्रीम, लेकिन इन्वेस्टमेंट दोनों में ही कम किया गया है। रिलैक्सो फुटवेयर 23 शेयर्स लिए हैं आपने 632 के प्राइस पर फोर्टीन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, दो परसेंट का लॉस, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा है। DMart forty three quantities two thousand two hundred ninety two के प्राइस पर ऑलमोस्ट एक लाख का इन्वेस्टमेंट, ग्यारह परसेंट का लॉस हो रहा है। आपको पता ही होना चाहिए कि इसके रिजल्ट्स काफ़ी बुरे आए हैं और सिचुएशन काफ़ी बिगड़ गई थी क्योंकि लॉकडाउन किया गया था, लेकिन ओवरऑल कंपनी अच्छी है, लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप रख रहे हैं तो इसे होल्ड करना चाहिए। नेक्स्ट है Apollo Tricoat one one hundred and twelve quantities दी है फोर फिफ्टी वन के प्राइस पर, पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया है, ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, अच्छा स्टॉक है, इसे भी लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है। नेक्स्ट है मदरसन सुमी 200 क्वांटिटीज़ फाइव फिफ्टी नाइन के प्राइस पर ग्यारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट, सिक्सटी वन परसेंट का प्रॉफिट। ऑटो पार्ट्स बनाने वाली कंपनी, अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ऑटो सेक्टर काफ़ी ज़्यादा तनाव में है, तो वापस हमें अगर नीचे आता हुआ नजर आता है तो वहाँ पर पैनिक नहीं करना चाहिए। अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड भी करना चाहिए। रिलायंस 24 क्वांटिटी 1000 के प्राइस पर 24,000 का इन्वेस्टमेंट, 113% का प्रॉफिट हो रहा है। नो डाउट बहुत ही अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है। लेकिन अगर आपको यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करने के बारे में सोच रहे हैं तो प्रॉफिट बुकिंग भी सोच सकते हैं क्योंकि पैसे ऑलरेडी डबल हो चुके हैं, लेकिन इसका लॉन्ग टर्म का व्यू अभी भी अच्छा है, लॉन्ग टर्म का विजन अभी भी पॉजिटिव ही है। नेक्स्ट है G M M Pfaudler sixteen quantity तीन हज़ार के प्राइस पर फोर्टी नाइन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया है, ट्वेंटी नाइन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए ये भी काफ़ी अच्छा स्टॉक है। Deepak nitrite thirty six quantity four ninety three के प्राइस पर सेवनटीन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए ये भी काफ़ी अच्छा शेयर है। नेक्स्ट है H L thirty four quantities two zero eight two पर सेवेंटी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया है आपने, सिक्स परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा है। L N T nine quantity eight forty eight के प्राइस पर सेवन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, सिक्स परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा शेयर है। I R C T C one twenty nine quantities one three one three पर आपने इन्वेस्टमेंट किया है, one lakh sixty nine thousand का थ्री परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। तो मेरा यही मानना है कि यहाँ पर तो कम से कम क्वांटिटी रिड्यूस तो करनी ही चाहिए। आपको मैं कई बार बता चुका हूँ कि यहाँ पर I R C T C का बिजनेस बिल्कुल ही बंद है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस काफ़ी कम हो चुके हैं। अब जब क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आएंगे तभी तभी हमें पता चलेगा कैसी सिचुएशन यहाँ पर बनी हुई है। आपको भी पता है कि हमें जो ट्रेन्स पहले की तरह चल रही थी उसमें वापस बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो यहाँ पर बिजनेस पे बहुत बुरा इफेक्ट पड़ा हुआ है। लेकिन मार्केट्स ऊपर है, मार्केट्स में तेज़ी है, उसी के कारण I R C T C भी अभी फिलहाल नहीं गिर रहा है, लेकिन इतना हैवी इन्वेस्टमेंट करना मेरे हिसाब से फिलहाल की सिचुएशन में गलत रहेगा। तो यहाँ पर मैंने देखा आपके Portfolio को रिव्यू करते वक्त IT sector missing दिखाई दे रहा था। काफ़ी ग्रोथ वाला सेक्टर है, अच्छा सेक्टर है, वर्क फ्रॉम होम भी हो सकता है। तो यहाँ पर हमें कोरोना वायरस की वजह से, लॉकडाउन की वजह से भी कम इम्पैक्ट देखने को मिला है। तो IT sector हमारे Portfolio में होना चाहिए, ऐसी मेरी पर्सनल राय रहेगी, बाकी डिसीजन आपका है। साथ ही साथ एक बहुत ही चिंताजनक बात यह है कि बजाज फिनसर्व और बजाज फाइनेंस में मिलाकर आपने कुछ सात लाख के आसपास का इन्वेस्टमेंट किया है, जो कि एक बिल्कुल ही गलत बात है। तेरह लाख का आपका Portfolio है, उसमें से दो ही स्टॉक्स में आपने सात लाख इन्वेस्ट कर दिए हैं। सपोज हमें अगर मार्केट में थोड़ी सी भी गिरावट देखने को मिलेगी तो सबसे ज़्यादा जो इफेक्टेड सेक्टर होता है वो बैंक निफ्टी होता है, यानी कि बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सेक्टर्स होते हैं, एन बी एफ सीज, बैंक्स ही सबसे ज़्यादा गिरते हैं।
इसलिए मैं कह रहा हूँ इतना ज़्यादा एक्सपोजर किसी एक सेक्टर में किसी एक स्टॉक में रखना गलत होता है। और आपने already H D F C M C, Manappuram finance, Muthoot finance, S B I cards, Federal Bank, IndusInd bank जैसी अलग अलग B F S I sector के स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किया है, तो यहाँ पर आपको स्ट्रिक्टली क्वांटिटी को रिड्यूस करना चाहिए। अब कब करेंगे ये तो आपके ऊपर है, करेंगे भी या नहीं करेंगे ये आपके ऊपर है। बाकी ये तो मेरी एक राय है कि यहाँ पर आपको क्वांटिटी रिड्यूस करना चाहिए। सेम सिचुएशन I R C T C भी मैंने देखी, तो यहाँ पर भी आप क्वांटिटी रिड्यूस करने के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.